Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे share market में आप BTST कैसे करेंगे। कभी ना कभी आप लोगों ने सुना होगा BTST करना। काफ़ी यूट्यूबर्स जो लाइव आते हैं वो बोलते हैं BTST देख लो, BTST देख लो। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप BTST कैसे करेंगे stock market में। ओके, अगर आप लोग trading इन्वेस्टमेंट सीखना चाहते हैं तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम सिंपल जो है share market ऐप को ओपन करेंगे। अब देखिए BTST का मतलब क्या होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, बैंक निफ्टी का आज मार्केट अभी चालू होगा, एक मिनट में चालू होगा बस। देखिए मैंने यहाँ पे बैंक निफ्टी का चार्ट देखा। अब मुझे लग रहा है मार्केट ख़त्म होने के टाइम पे, मार्केट ख़त्म होने के टाइम पे लग रहा है कि जैसे कल मार्केट क्लोज हुआ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ग्रीन कैंडल पे क्लोज़ किया, मतलब मैं अपनी प्रेडिक्शन बता रहा हूँ आपको, एनालिसिस बता रहा हूँ कि मुझे लग रहा है कि कल मार्केट जो है ना वो ग्रीन में ओपन होगा, मतलब कि मार्केट ऊपर ओपन होगा अभी इक्यावन हज़ार पाँच सौ पचपन पे। अब अगर सोच मैं सोच रहा हूँ मैं कि मार्केट जो है वो कल नेक्स्ट डे में ग्रीन ओपन होगा, ऊपर जाएगा, तो मैं क्या करूँगा कि आज मैं ओवरनाइट जो है ना कुछ कॉल की पोजीशन बना लूँगा। जैसे कि ये चार सौ पचास का कॉल लेता तो देखिए मार्केट अभी जस्ट चालू हुआ और ये जो प्राइस है आप देख सकते हैं कि चार सौ से कितना ज़्यादा हो गया, ओपन कितने में हुआ था और ये कितना अभी चल रहा है इसका। ठीक है, और जैसे कि मैंने आपको बताया था, और अभी लाइव मार्केट चल रहा है यहाँ पे, और मैंने आपको ये प्रेडिक्शन बताया था कि मेरा प्रेडिक्शन ये है कि मार्केट ऊपर जाएगा, और देखिए वाकई में मार्केट ऊपर जाने लगा। तो इस तरीके से हम लोग BTST करते कि हम ये प्रेडिक्ट करते कि कल के दिन मार्केट कहाँ पे ओपन होगा, इस तरीके से हम लोग BTST करते हैं। ओके, सो I hope आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।